आज हम सिखेंगे कि Microsoft Word में default setting page कैसे save करते हैं सबसे पहले हम Word खोलेंगे Word खोलने के बाद में हम control shift app लबाएंगे तो इसमें हमें point का option दिखेगा फिर हम इसमें point कौन सा लेना चाहते हैं वो यहां type कर देंगे इसमें point style कैसे चाहिए regular, italian, gold हमने regular पर क्लिक किया और point size कितनी चाहिए हमने 16 पर क्लिक किया और point size कितनी चाहिए हमने 16 पर क्लिक किया और अगर हम इसमे point का color देना चाहें तो color भी दे सकते हैं हम अब black ही रखेंगे underline कर सकते हैं और इसमें effects कैसे डालना है वह भी डाल सकते हैं और selective space हम कम ज्यादा normal कर सकते हैं तो हमने default रिकावा aspect क्लिक करते हैं और yes करते हैं यह हमारे Hindi और point 16 सेट हो चुका है default page अब हम जब भी MS on approach करके open करेंगे तो by default हमारी यही setting वापस open होगी जब यह के cookie 10 और 16 करेंगे